AIPPA के मंच पर आप मुझे ले आए हैं, मैं आपका आभारी हूँ। एक बड़ा कार्यक्रम है, बड़ा मंच है, जो देश के लोगों को नई दिशा देने का कार्य कर रहा है। मंच बदल गया है, हास्य क्रिएट कर दिया गया है महिलाओं को खड़ा करके और भद्दगी वहाँ शुरू की जाती है। राजनेता नहीं चाहते कि कभी सम्मेलन हो अच्छा डिस्कशन हो, बातचीत हो, विषय उठाए जाएँ। जो मैं तो कहता हूँ कि अगर साहित्य में जो लिखा लेखन हो रहा है, जो कहा जा रहा है, उसको उठा लिया जाए तो बहुत सारी समस्याएँ उससे हल हो सकती हैं, क्योंकि हम सारी बातें उसमें उठा करके रखते हैं।
नमस्कार, मैं मिर्जापुर से संतोष देव गिरि, AIPPA यानी all India progressive politics association, जो बात करता है प्रगतिशील समाज की, प्रगतिशील मुद्दों की, प्रगतिशील राजनीति की। आज हम अपने इस मंच पर, AIPPA के इस मंच पर जनपद के वरिष्ठ पत्रकार, साहित्यकार भोलानाथ कुशवाहा जी से रूबरू कराते हैं, जिन्हें uttar pradesh हिंदी संस्थान से मोहन राकेश सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। आप राजस्थान सहित कई अन्य प्रांतों में भी विविध अवसरों पर साहित्य कला के क्षेत्र में सम्मानित किए जा चुके हैं। आपने कई पुस्तकें भी लिखी हैं, जिसमें कविता संग्रह है एवं अन्य कहानी संग्रह भी है। आपके दिशा निर्देशन मार्गदर्शन में, आपकी छत्र छाया में रहते हुए कई युवा कलमकारों ने पत्रकारिता की शिक्षा ग्रहण करते हुए उच्च मुकाम को हासिल किया है। आज हम मिलते हैं भोलानाथ जी से और उनके ही मुखार बिंदुओं से प्रगतिशील मुद्दों पर, खास करके साहित्य के क्षेत्र में विविध मुद्दों पर चर्चा करते हैं और उनके भी विचारों को जानते हैं। सर्वप्रथम हम उनका परिचय प्राप्त करते हैं।
जैसा कि आपने बताया कि मैं भोलानाथ कुशवाहा निवासी मिर्ज़ापुर का हूँ और पत्रकारिता से जुड़ा रहा हूँ और साहित्य लेखन भी कर रहा हूँ। एक लंबी यात्रा है और उस यात्रा में बड़े लंबे अनुभव हैं। अब मेरी उम्र सेवेंटी वन के ऊपर जा रही है तो बहुत कुछ देखा सुना है। पत्रकारिता और साहित्य दोनों जीवन से जोड़ते हैं। एक सीधी बात करता है और एक प्रतीकों के माध्यम से अपनी बात कहता है। लड़ाई दोनों लड़ रहे हैं। अब ये विषय अलग है कि लड़ाई किस तरह चली जा रही है, किस तरह लोग जुड़ रहे हैं, छूट रहे हैं। आप हम AIPPA के मंच पर आप मुझे ले आए हैं, मैं आपका आभारी हूँ। एक बड़ा कार्यक्रम है, बड़ा मंच है, जो देश के लोगों को नई दिशा देने का कार्य कर रहा है। प्रगतिशीलता की बात आप कर रहे हैं और इस देश में जब प्रगतिशीलता की बात होती है तो पुरातन जो है बिल्कुल सामने आ जाता है, मिथ हमारे सामने खड़ा हो जाता है और एक बड़ी संख्या जो हमारे देश की करोड़ों करोड़ों लोगों की है, वो धार्मिक श्रद्धा से, उसी भाव से जुड़ी हुई है। जब भी कोई नई बात की जाती है तो वो कहीं ना कहीं उसमें उलझाव आता है और वो बदल नहीं पाते लोग अपने को। और इसका लाभ राजनीति में बहुत भयानक रूप से लिया जा रहा है, जिसका परिणाम आगे जाकर बहुत ख़राब होगा। तो मैं तो ये चाहता हूँ कि प्रगतिशीलता आए और जो हमारी पुरातन संस्कृति में जो विशेष बातें हैं, जिन जो मूल्य हैं, वो भी रहें। दोनों के मध्य चलने की बात मैं करता हूँ। एकदम प्रगतिशील हो जाए इतना कि सब कुछ पीछे का छूट जाए तो वो भी इस ज़मीन को स्वीकार नहीं होती। इसलिए आप देखे होंगे अपनी यात्रा में आप सब लोग अखबार से जुड़े रहे हैं, पत्रकारिता से जुड़े रहे हैं और आप चैनल से आपका कार्यक्रम चल रहा है, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे अच्छे लोग, विचारक इस चुनाव में, इस लोकतंत्र में पीछे रह गए और ऐसे लोग सामने आ गए जिन्होंने कहीं ना कहीं से धार्मिक भावना भावनाएँ भड़काई, लोगों को उत्तेजित किया और एक वातावरण नहीं बन पाया जो बनना चाहिए था। आज़ादी मिली तो आज़ादी लेने वालों को भी अलग-अलग रंग से देखा गया। गांधी को अलग देखा गया, सुभाष को अलग देखा गया, चंद्रशेखर को अलग देखा गया। हालांकि सबका उद्देश्य एक ही था कि हमें देश को आज़ादी मिलनी चाहिए। अब एक समसामयिक विषयों पर आप जब तात्कालिक विषयों पर विचार करेंगे तो आपको लगेगा कि मत भिन्नता तो विचारों की रही है, लेकिन उसको खड़ा करके एक गंदी राजनीति करने का जो प्रयास हुआ, लोगों को बांटने का जो प्रयास हुआ, वो अच्छा नहीं था। गांधी भी हमारे लिए स्वीकार्य है, एक बड़ा आंदोलन, विश्व में एक बड़ा नाम है गांधी जी का। और सामाजिक सरोकार और सामाजिक दुनिया दुनिया से जुड़कर वो चलते हैं, बदलाव की बात करते हैं तो राजनीति की भी बात करते हैं, स्वतंत्रता की बात करते हैं। उनकी लड़ाई संपूर्ण परिवर्तन की लड़ाई है, केवल आज़ादी ही नहीं थी उनके सामने। लेकिन जब बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो उनकी भी आलोचना करते हैं और उसमें से राष्ट्रवाद को सामने ले आकर के कहीं ना कहीं इस रूप में खड़ा करते हैं कि अलगाववाद खड़ा हो जाता है। मैं समझता हूँ कि हमें सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और हम ये जो पीढ़ी आ रही है उसको क्या दे रहे हैं, आज हम क्या हैं, हमारा कल क्या था।
इन सब मुद्दों पर बड़ी गंभीरता से हमें सोचना चाहिए। इन सारे जो हमारे कार्यक्रम हैं, उनका दुष्परिणाम क्या होगा, इस पर आज नहीं सोचा जा रहा है। लेकिन आप देखेंगे आने वाले समय में कहीं न कहीं ये चीज़ें आकर के बहुत विघटनकारी होंगी, हमारे अंदर अलगाव पैदा होगा और हम आपस में कहीं न कहीं विभिन्न मुद्दों पर लड़ेंगे लेकर। तो मनुष्यता सबसे बड़ी चीज़ है। महात्मा गांधी हो या उसके बाद जितने विचारक हुए हैं या भारतीय संस्कृति की बात की जाती है तो उसका मूल आधार ही मनुष्यता रहा है। मनुष्य को जीवन में सामने करके उसको सुधारने की बात यहाँ की गई है और मूल तो वही है, क्योंकि उसी से सब कुछ जुड़ा हुआ है और उसी के लिए सब कुछ है। आइए हम कुछ सवाल आज के दौर पर सोचते हैं, विचार करते हैं आपके सामने।
आपने कई कविता संग्रह, कहानी संग्रह एवं नाटक संग्रह भी लिखे हुए हैं, उसमें से कुछ चुनिंदा संग्रहों के बारे में भी आप हमें जानकारी दीजिए हमारे पाठकों को।
हाँ, चार कविता संग्रह हैं मेरे और एक कहानी संग्रह है, एक नाटक है, एक दोहा संग्रह भी आने वाला है। तो
आप लंबे समय तक आज अखबार प्रयागराज के समाचार संपादक भी थे।
हाँ हाँ समाचार संपादक रहे, पच्चीस वर्षों तक वहाँ की सेवा किया है।
जी जी।
तो राजनीति को देखा है मैंने अच्छी तरह से, उसके बदलते स्वरूप को देखा है, लोगों को अपना स्वार्थ भजाते देखा है। आदर्श की पत्रकारिता प्रिंट मीडिया में रही, लेकिन जब से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया उसने उसका स्वरूप बदल दिया। और आप देखते होंगे कि इसकी बड़ी आलोचना होती है, लेकिन कहीं इसका कोई प्रभाव दिखता नहीं है। हम लोग अखबार में काम करते रहे तो हमारे सामने एक चिंता थी, कल जवाब देना पड़ेगा, ये मामला कोर्ट तक जा सकता है, तो इसलिए हमारे लिए ये विषय सावधानी का था। अखबार लिखना, समाचार बनाना। लेकिन अब जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया है, वो कुछ भी कह देते हैं, कुछ भी बदल देते हैं। सुबह कुछ कहते हैं, दोपहर कुछ कहते हैं, शाम को कुछ कहते हैं, और आपस में बैठकर जो मीटिंग कराते हैं, डिस्कशन कराते हैं, उसमें तो बहुत निचले स्तर तक जाते हैं, जो कि बहुत जिस पर न सरकार बात कर रही है, न लोग ही इस पर ये बात उठा पा रहे हैं कि कैसे ये जो पत्रकारिता का स्वरूप है, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बिगड़ता स्वरूप है, उसे कैसे सुधारा जाए, कैसे बदला जाए। वहाँ गंभीर विषय ले आए जाएँ, गंभीर टॉक हो, लेकिन नहीं हो रहा है। अखबार फिर भी अभी बहुत सावधान हैं। अखबार अभी भी उनको चिंता है कि हम, अखबार का उद्देश्य क्या था केवल समाचार देना हमारे यहाँ उद्देश्य नहीं था। बाहर से जो पत्रकारिता आई थी उनका उद्देश्य केवल समाचार देना था, लोगों को आश्चर्यचकित करना था। पत्रकार का कंसेप्ट भी कुछ और था। लेकिन हमारे यहाँ जो पत्रकारिता थी उसमें जो शुरू में जो विद्वान और जो विचारक आए, उन्होंने पैसे को नहीं देखा, उन्होंने आदर्श को देखा, उन्होंने जीवन को देखा, उन्होंने मूल्यों को देखा। और इसीलिए अखबार में आपने देखा होगा कि संपादकीय पृष्ठ भी है, केवल समाचार का ही कोना नहीं है उसमें, वहाँ विचार करने की गुंजाइश है। और अभी भी अखबार में देखिए आपकी विचार विमर्श चलता है, पक्ष भी है विपक्ष भी है, लेकिन वो कुछ एक स्वरूप ऐसा बदला जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया कि उसके वजह से अखबारों ने एक बार ही अपने को मार्केट में बनाए रखने के लिए बहुत सारा परिवर्तन किया। खैर वो तो सब देख ही रहे हैं और सब आलोचना कर रहे हैं। साहित्य की दुनिया में साहित्य भी वही कुछ कहता है। अखबार रोज़ की news देता है और साहित्य उसका विश्लेषण करता है, कहानियों के माध्यम से, कथा के माध्यम से, कविता के माध्यम से। हम भी परिवर्तन की बात करते हैं, हम चाहते हैं कुछ बदल जाए, कुछ नया समाज बने। जो आप चाहते हैं AIPPA के माध्यम से, वही हम भी चाहते हैं। लेकिन अखबार की तो सुन लेते हैं, साहित्य की नहीं सुनते। और अब तो आपने देखा होगा मंच बदल गया है, हास्य क्रिएट कर दिया गया है महिलाओं को खड़ा करके, और भद्दगी वहाँ शुरू की जाती है। राजनेता नहीं चाहते कि कभी सम्मेलन हो, अच्छा डिस्कशन हो, बातचीत हो, विषय उठाए जाएं। जो मैं तो कहता हूँ कि अगर साहित्य में जो लिखा लेखन हो रहा है, जो कहा जा रहा है, उसको उठा लिया जाए तो बहुत सारी समस्याएं उससे हल हो सकती हैं, क्योंकि हम सारी बातें उसमें उठा करके रखते हैं, चाहे समाज की बात हो, चाहे व्यवसाय की बात हो, चाहे राजनीति की बात हो, चाहे संस्कृति की बात हो, चाहे राष्ट्र की बात हो, सभी विषय को हम उठाते हैं और चाहते हैं कि सब में सुधार आए। जो कुछ पिछड़ा हुआ, जैसे महिलाओं की समस्याएं आती हैं, तो एक बार की हम बहुत कसकर बदलाव नहीं कर पाते, लेकिन हम ये चाहते हैं कि वो स्वतंत्र हों, उनका अस्तित्व अपना हो, उनकी बात सुनी जाए, उनका आर्थिक पक्ष मजबूत हो, वो स्वयं निर्णय सकें, ले सकें, बाहर जा सकें, लोगों के साथ बीच में बैठ सकें, उनका जीवन, उनके जीवन में बदलाव आ सके। जो श्रमिक वर्ग है, आप देखते होंगे उसका उसका स्थान जो है हमारे यहाँ, हमारे देश में सेकंड, दूसरे स्थान पर है। जो बौद्धिक वर्ग है, जो लेखन करता है, उसका स्थान प्रथम होता है, उसको विद्वान माना जाता है, उसको पुरस्कार दिया जाता है। जो श्रम करता है, सेवा करता है, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खड़ा करता है, उसको दूसरे स्थान पर जगह मिलती है और वो आप देखते होंगे उसको भरपूर खाना तक नहीं मिलता, पैसा भी नहीं मिलता। उसके मूल्य का आकलन सही होता नहीं और सामाजिक प्रतिष्ठा भी नहीं उसके लिए है। वो कहीं बैठकर किनारे खा लेता है, दोपहर में उसको लाई गुड़ चना खा लेता है, खाना नहीं मिलता है, दिन भर काम करता है, सिर पर बोझ ढोता है। अभी आप देखिए मंडियों में जो श्रमिक वर्ग है उसकी हालत बहुत ख़राब है। इसी तरह आप आइए शिक्षा के क्षेत्र में देखिए, शिक्षा क्षेत्र में बहुत बदलाव की ज़रूरत है। शिक्षा आधार है जीवन का। आप देखते होंगे बच्चों को जो पढ़ाया जाना था, मैं नहीं कहता हूँ कि पुराना सब कुछ अच्छा था, लेकिन बहुत अच्छे अच्छे लोग उसी पुराने में पैदा होकर खड़े हुए देश को बनाया, देश के लिए लड़े, देश को विचार दिया। आज जो नया जीवन है उसमें केवल रोज़गार है और कैसे हम एक दूसरे को तोड़कर आगे निकल जाएं, ये शिक्षा हमको मिल रही। इसमें बदलाव होना चाहिए, लेकिन मूल्य बहुत आवश्यक है। मूल्य को आप छोड़कर केवल इस तरह की शिक्षा देंगे कि जिसमें केवल उसके पास सूचना आ जाए, उसके ज्ञान का विकास न हो, प्रकाश न आए उसके अंदर, उसके सोचने की क्षमता न हो, तो उस शिक्षा का कोई मतलब नहीं है। केवल पहनावे से शिक्षा आप नहीं दे सकते, बदल नहीं सकते। और इस देश को बदलने के लिए बहुत आवश्यक है कि अच्छी शिक्षा दी जाए। अच्छी शिक्षा में आपको सोचना पड़ेगा अच्छी शिक्षा क्या है। बहुत सारी बातें हैं पुरानी जिस पर लोगों के भिन्न भिन्न विचार हैं, मत हैं, मनुवाद और तमाम चीज़ें लेकर चलते हैं। मैं ऐसे विषयों पर कहता हूँ, मेरा अपना मत है कि जो बीत गया है, जो इतिहास हो गया है, उसको लेकर आप क्यों लड़ते हैं? उसमें से जो अच्छा है वो लीजिए। जो आपके लिए आज़ादी के बाद जो संविधान ने दिया है उसके हिसाब से चलिए, और जो कुछ अच्छा कर सकते हो, जो बना सकते हो, उसको आप बनाइए। पीछे को आप देखते हैं कि फलां ने हमारे ऊपर आक्रमण किया था, तो इसलिए हम उस वर्ग के लोगों को पीड़ित करें, तो इससे समस्या का कोई हल नहीं है। आज संविधान बड़ी मेहनत के बाद विद्वानों ने तमाम बनाया है, तमाम आज़ादी की बात की है, उसमें तमाम लोगों का अधिकार दिया है, बराबरी की बात की है। तो कम से कम हम इस देश में आज़ादी के बाद एक दृष्टि हमारे सामने वो संविधान हमारा देता है, तो हम उसको नकार नहीं सकते। लेकिन जो आज की राजनीति आई है हमारे देश में, उसने उसको नकारा है।
सामाजिक या राजनैतिक परिवेश को प्रगतिशील दिशा देने में, आगे बढ़ाने में AIPPA की इस कोशिश को आप क्या कहना चाहेंगे, इस पे आपका क्या कहना है?
भाई देखिए, जो कोशिश कर रहा है उसके लिए मेरी शुभकामनाएं हैं।
बस ये है कि उसका अपना कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि वो क्या करना चाहता है। दो चीज़ें बहुत आवश्यक हैं। पहले तो जो आप भी प्रगतिशील कुछ कर रहे हैं उसमें इस देश को जानिए। आज जो प्रगतिशीलता को यहाँ नकारा गया है और जनता स्वीकार नहीं करती है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि आप, या मैं आपको नहीं कह रहा हूँ, आपसे मतलब मेरा एक बहुसंख्यक वर्ग है जो यहाँ को जानता ही नहीं कि इस ज़मीन में आदमी क्या सोच रहा है, कैसे जीता है, कैसे गंगा स्नान करता है, कैसे बसंत पंचमी मनाता है, कैसे सरस्वती पूजा करता है। तो आप जब प्रगतिशीलता की बात करेंगे तो वो उसको पसंद नहीं आएगा। तो उस जीवन को जीते हुए आप उसमें से कोई रास्ता निकालिए जिससे कि उसे स्वीकार हो और धीरे धीरे वो अपने को बदल सके।
धन्यवाद सर।